प्रणांगंत्र जी स्वयम करते हैं कि हमारा 140 क्रोल परिवार लेकिन अफसूस की बात है कि वह 140 क्रोल में विभेत पैदा करना चाहते हैं भाई-भाई के बीच नफ्रत का दिवार खड़ा करके अपने एजेंडा और धुर्वी करन की राइनित को बढ़ावा देना चाहते है इस तरह की राइनिती देश के लोगा पसंद नहीं कर रहे हैं देश का नवजवान चाहता है कि नौकरी और रोज़गार कर क्या हुआ है यह बता है कि नमस्कार मैं प्रीज मिस्त्रा है और आप इनुस्ट्टी पॉर्ट देख रहे हैं हमारे साथ बाचित करने के लिए राज़यत के प्रदेश परवक्ता इजाज एमध हैं प्रधान मंत्री ने बोला है कि जो बच्चे पैदा करते हैं उनको सत्ताहिं आने के बाद उनको सारा चीज दे दिया दाएगा लेकिन अफसोस की बात है कि वो 140 कडोर में विवेत पैदा करना चाहते हैं भाई-भाई के बीच नफरत का दिवार खड़ा करके अपने एजिंडा और धुर्वीकरन की राजनीत को बढ़ावा देना चाहते हैं इस तरह की राजनीती देश के लोग अपसंद नहीं कर रहे हैं देश का नौजवान चाहता है कि नौकरी और रोजगार का क्या हुआ ये बताएं देश का आम अवाम चाहता है कि महांगाई जो चरम सीमा पर पहुँच गया उसको कम करने की दिशा में आप क्या कारवाई कर रहे हैं देश की महिलाएं चाहती हैं कि जो योनाचार अत्याचार की घटनाओं में विर्धी हुई है और जिसमें भारतियन पार्टी के नेता और कारच करता सामिल रहे हैं उस पर आप कारवाई क्यों नहीं कर रहे हैं देश के जो सबसे गरीब वर्क के लोग हैं निर्धन परिवार हैं बीपील के लोग हैं वो चाहते हैं कि उनकी आर्थिकि स्थिति बहतर हो, वो 5 किलो गहूं और 5 किलो चावल दे करके जो आपने उनकी सोच को, आपने उनकी क्रह सकती को, आपने उनके परिवारी किस्थिति को जो दैनिये बना दिया है, ये किसी भी दृष्टि कौन से उचित नहीं है वहीं दूसरी ओर जो आपके उद्योक पती मित्र है हम दो हमारे दो उनको आप बढ़ावा देने के लिए किस तरह की नितिया चला रहे हैं किस तरह का आप कार्च करम कर रहे हैं किस तरह से उनको लाब पहुंचाने के लिए जो भी लाब वाली कमपनिया उसको अने पहुने दाम में बेच करके उनके हितों का कार्ज कर रहे हैं इस पर आप चर्चा क्यों नहीं करते हैं इस पर आप बात क्यों नहीं करते हैं आप वो बाते करते हैं जिन बातों में कोई द कुमलाबाजी निकला भरम धरम की राजनीत निकला और कहीं न कहीं आम लोगों को परसानियों में डालने वाला इनका जो सोच है वो असपश्टूप से सामने आया इसलिए भार्दियंता पाटी और केंदर की सरकार दस वर्सों में क्या किया है इन कार्जों को आप बताइए लिए आप दूसरे के कार्जों को और दूसरे के बातों को अपनी राजनीती का आधारा कार मत दीजिए अब देश की जंता इसको सुनना नहीं चाती है बिहार के हम लोग बात कर लेते हैं क्योंकि बिहार जो है दिल्ली तक होता है बिहार और उतर पर्देश आफ आहम भूमिका निवाती है तो यहां लगता है बिहार में इस बार आप लोग पार करने दीजिएगा औरर सबसे पहले तो जो 400 का नारा लगाते थे 102 में वो बेकार हो गए 102 सीटों का जो देश भर में चुना हुआ इन्होंने जो जुमला का पहाड खड़ा कर दिया था लोगों ने वोटों के बरसाथ से इनके जुमले के पहाड को धाने का काम किया और बताने का काम किया है कि आप जुमलाबाजी नहीं चलेगा और आप देख रहे हैं कि उसके बाद से प्रधान मंत्री जी और अनरगल बाते और धरम भरम की बाते करना शुरू कर दिये यह असपश्टूप से संकेत है कि देश की जनता परिवर्तन चाहती है देश की जनता असपश्टूप से इनको कह दिया है कि आप जो चार सो पार की बात कर रहे है आप चार सो की बात अब करना छोड़िये अब जनता आपको तड़ी पार करना चाहती है जनता आपको सत्ता से बाहर करना चाहती है जनता आपको देखना नहीं चाहती है तुकि दस बरस बड़ा चीज होता है एक जुग समाप्त हो गया एक जुग में आपने कुछ नहीं किया जिस तरह की राजनिता आपने की है उस राजनिती से जनता और जनता का भला कहीं से नहीं हुआ प्रतिक्रिया होगी कमेंट करके जो रूबताईएगा स्योगी नंदन के साथ प्रिस्ट अप्तना ननुबाद